लीड तो तभी पता चलेगी ना जब इलेक्शन होगी वोटिंग होगी उसके बाद पता चलेगा। तो उससे पहले लीड कैसे दिलानी है वो कैसे डिसाइड होगा?
वो तो दस दिन
इधर से आवाजें आ रही हैं कमल के फूल की। किसको देना चाहिए वोट?
फुल्ल को।
फूल को। <laughs> इनमें से किसको चुनना चाहोगे अगर आपको सिर्फ दो ऑप्शन मिले काजल या जीवन? हेलो नमस्कार मैं हूँ Preetam Sanjan और आज मैं आ चुका हूँ यहाँ पे भुलरी के गांव में और यहाँ पे मेरे साथ बहुत सारे लोग यहाँ पे हैं। तो एक एक सीरीज़ मैंने चलाई थी कि जिसमें मैं लोगों के जो रिव्यूज़ हैं उनकी जो प्रेडिक्शंस हैं या उनके जो ओपिनियंस हैं उनको जानने की कोशिश करता हूँ। तो आज इन सब लोगों से बातचीत करेंगे और जानेंगे कि किस किस पार्टी को ये वोट करने वाले हैं और किस कैंडिडेट को अपना एमएलए के रूप में देखना चाहते हैं। सबसे पहले तो मैं सर आपका नाम जानना चाहता हूँ।
मैं रत्नचंद सर।
रतन जी आजकल जो हमारी assembly election का माहौल चल रहा है किस तरीके का लग रहा है आपको?
अभी तक कोई डिसाइड नहीं है पार्टी अभी फिलहाल मैदान में उतरी है। अब देखेंगे पहले के कौन सी पार्टी को किसकी टिकट मिलती है ये कोई क्लियर नहीं है।
कुछ ऐसी पार्टीज हैं जिन्होंने अपनी टिकट्स अभी तक डिस्ट्रीब्यूट कर दी हैं जैसे कि भाजपा आ गई उन्होंने टिकट दे दी है मेरे ख्याल से और अलायंस आ गई उन्होंने भी मेरे ख्याल से कंफर्म कर दिया है और कुछ आज़ाद उम्मीदवार भी हैं जो ओपनली आ चुके हैं बाहर। तो कुछ इस तरीके का आपके दिमाग में ये ख्याल है कि किसी एक पर्टिकुलर कैंडिडेट को आप सपोर्ट करने वाले हो?
आ, इस बार मुझे लगता है कि हम पार्टी की तरफ से सपोर्ट नहीं करेंगे आज़ाद कैंडिडेट की सपोर्ट करेंगे क्योंकि पार्टी की तरफ से कोई कुछ नहीं हुआ पहले भी। तो इस बार सोच लिया कि आज़ाद जो भी आज़ाद उम्मीदवार होगा उसकी सपोर्ट करेंगे।
अच्छा तो कोई पर्टिकुलर आज़ाद उम्मीदवार जो आपके दिमाग में चल रहा है अभी?
नहीं वो वैसे कोई नहीं है जो आज़ाद उम्मीदवार होगा उसकी सपोर्ट करेंगे जो लीड करेगा जो वोटों की लीड लेगा और कॉन्स्टिट्यूंसी की लीड लेगा उसकी सपोर्ट करेंगे।
लीड तो तभी पता चलेगी ना जब इलेक्शन होगी वोटिंग होगी उसके बाद पता चलेगा। तो उससे पहले लीड कैसे दिलानी है वो कैसे डिसाइड होगा?
वो तो दस दिन के अंदर ही पता चल जाएगा किसकी लीड है कौन कितने ले रहा है कहाँ से शुरू हुआ किस पंचायत में कितने हैं वो वो हर वोटर को पता लग जाता है लीड पर।
अच्छा अच्छा
हाँ तो इस बार आज़ाद कैंडिडेट की सपोर्ट करेंगे हम।
बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। तो यहाँ पे बात कर लेते हैं। सर आपका नाम क्या है?
मेरा नाम हिमराज है।
हिमराज जी। हिमराज जी किसको सपोर्ट करने वाले हो इस इलेक्शन में?
देखो सपोर्ट तो हम पहले बीजेपी की करते आए हैं मगर आप तो देखेंगे आज़ाद जैसे रतन जी ने अपना स्टेटमेंट दिया तो उसके मुताबिक हम आज़ाद कैंडिडेट को देखेंगे।
हम्म। हम्म।
हम प्लान जो बना रहे हैं जो भी अच्छा कैंडिडेट होगा पढ़ा लिखा जवान होगा उसके साथ ही चलेंगे हमारी जनता जो है वो उसी को सपोर्ट करेंगे।
हम्म। बिल्कुल। आप क्या चाहते हो आपके आने वाले जो कैंडिडेट हैं उनसे क्या चाहते हो कि वो इलेक्शन जीतने के बाद आपके कौन कौन से ऐसे काम हैं जिनको वो करके पूरा पूरा करके दे?
हम क्या चाहते हैं कि देखो जो वायदा करेगा जो भी कैंडिडेट हमारे साथ वायदा करेगा हमारे मुद्दे जो हैं वो करेंगे ये जो भी खड़े हुए।
कुछ मुद्दे जो आप बताना चाहते हो।
हाँ मुद्दे तो अभी शो क्यों करने हैं?
सर, किसको वोट देना चाहोगे?
वो क्या पता जिसकी तो मर्जी हो उसे देंगे वोट में की नहीं पता लगता।
अच्छा ये नहीं ये नहीं बताना चाहते हैं। और हाँ अंदर से आवाज़ें आ रही हैं कमल के फूल की। आपका नाम?
मेरा नाम कौशल सिंह है।
अच्छा कौशल अच्छा भुरड़ी से हो। तो किस तरीके का माहौल आपको इस बार के इलेक्शन में लग रहा है यहाँ पे आपकी भुरड़ी में?
इलेक्शन में तो बिल्कुल ही जैसे गड़बड़ लग रहा है, ना एक साइड ना दूसरी साइड ना तीसरी साइड, इन सभी का बैलेंस तकरीबन बराबरी है।
अच्छा।
तो ऐसा है कि
कौन सी पार्टी आपको लग रहा है कि हैवी हो रही है?
अभी पार्टी जैसे बीजेपी और कांग्रेस ये दो बहुत बड़ी पार्टी है।
हम्म।
दोनों पार्टी में से फ़िलहाल तो हम हमें कैंडिडेट एक भी नहीं दिखाई दे रहा है आगे जाने के लिए।
अच्छा जो कैंडिडेट के नाम आ चुके हैं जैसे बीजेपी से आ रहे हैं जीवन जी और कांग्रेस से आ रहे हैं काजल जी तो इनमें से किसको चुनना चाहोगे अगर आपको सिर्फ़ दो ऑप्शन मिले काजल या जीवन?
हाँ। हाँ। इनमें फ़िलहाल तो अभी सोच के बताएँगे, अभी तो चूज़ तो किया नहीं है, लेकिन हाँ ऐसा है कि देखो हमें कैंडिडेट हमें वो चाहिए जो डेवलपमेंट करवा सके।
अच्छा।
इस वक्त तो हमें पार्टी से कोई लेन देन नहीं है, हमें वो बंदा चाहिए जो कुछ कर सके हमारे लिए।
अच्छा।
हमें तो जैसे पीछे भी बहुत सारी इलेक्शन हुई तो उसमें भी हम हम अपनी उम्मीद आगे बरकरार रखते हुए कैंडिडेट को आगे भेजते रहे, लेकिन किसी ने भी हमारा वो भरोसा किसी ने भी पूरा नहीं किया अभी।
अच्छा क्या नाम है आपका?
देशराज।
देसराज जी इस बार के इलेक्शन में किसको सपोर्ट करना चाहोगे?
सपोर्ट सर अब पता नहीं चल रहा है लोगों को क्या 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 करेंगे।
आपकी क्या राय है?
राय सर हमारी राय तो जैसे लोग बोलेंगे वैसी होगी जो हम हमारी जनता
आपको डिसाइड करना चाहिए आप लोगों के कहने पे क्यों चल चल रहे हो?
जैसे डिसाइड करेंगे मोहल्ला बहुत है हमारा बहुत बड़ा मोहल्ला है कोई चार पाँच सौ वोट है।
हाँ।
जैसे वो करेंगे वैसे मैं उनके साथ चलूँगा सर।
अच्छा अच्छा अच्छा।
लीडर तो हमारे मोहल्ले में कोई आता नहीं है कभी देखा नहीं है।
अच्छा अच्छा। अच्छा।
अभी भी हम उधर गए थे बघोगा में काम कर रहे थे तो वहाँ पे गया एक लीडर वो हमारे उसने बात ही नहीं की हमसे।
हम्म। अच्छा अच्छा।
लड़के बोल रहे थे ये आ रहा आ रहा हमसे बोलेगा।
हम्म।
वो बिल्कुल बोला ही नहीं सर। ऐसे है मोहल्ला बहुत है हमारा तीन चार सौ लोग हैं हमारे मोहल्ले में।
हम्म। अच्छा अच्छा।
मगर लीडर हमारे गाँव में अभी तक कोई आया नहीं है।
चलो बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए।
ठीक है सर।
चलते हैं आगे भी करते हैं थोड़ी देर। आ, सबसे पहले तो भैया मैं आपका नाम जानना चाहूँगा आपका नाम?
मेरा नाम राकेश कुमार है।
राकेश कुमार और आपका?
श्याम दत्त जी।
श्याम दत्त ओके। आ, इस assembly election को लेके आपकी क्या राय है?
सर राय तो अभी कुछ भी नहीं कह सकते हम।
हम्म।
अभी तो एक महीना बाकी है इलेक्शन के लिए।
हम्म।
तो अभी देखते हैं जो भी लीडर अच्छा होगा उसको ही चुनेंगे।
अच्छा डिसाइड हो चुका है कि कौन कौन से लीडर यहाँ पे इलेक्शन लड़ने वाले हैं। उनमें से अगर किसी एक को आप आ, वोट देना चाहो किसी एक का नाम बताना चाहो तो बता सकते हो क्या?
नहीं सर वोट तो देंगे हम अपना वोट कास्ट करेंगे बट ऐसे नहीं बता सकते हम कि अभी एक महीना बाकी है तो एक महीना पहले हम डिसाइड नहीं एक महीने में कोई एक दिन पहले।
अच्छा कुछ भी हो सकता है एक महीने में। आपका क्या आप किसको देने वाले हो?
अभी तक डिसाइड नहीं हुआ है।
डिसाइड नहीं हुआ है।
हम्म एक महीना बचा है ना।
तो बहुत अच्छा अच्छा अच्छा।
हाँ हाँ।
तो देख सकते हो यहाँ पे अभी तक कुछ डिसाइड नहीं हुआ है कि किसको वोट देना है किसको नहीं देना है। आ, अभी तक एक महीने का समय है और इसी के बीच में कभी इधर कभी उधर ऐसे पलड़ा पलट सकता है।
हाँ हाँ।
तो चलिए कहीं और करते हैं बातचीत और आपका बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए।
कोई नवा लीडर आना चाहिए।
बने अच्छा यहाँ से बोल रहे हैं कि कोई नया लीडर आना चाहिए तो नए लीडर भी आए हैं आपकी क्या राय है उनको लेके?
हाँ हाँ। जो पुराने वाले बहुत बोलते हैं ना ऐसे होना चाहिए।
हम्म।
नहीं होते हैं काम नहीं होते हैं।
अच्छा पुराने वाले लीडर से आप खुश नहीं हो?
नहीं नहीं नहीं।
और क्या वजह है खुश ना होने की?
क्योंकि हमारा मोहल्ला है ना वो बिल्कुल हाँ नहीं किया है।
हम्म। अच्छा मोहल्ले के लिए कुछ नहीं किया है। इसीलिए आप किसी भी पुराने लीडर अच्छा प्रवीण जी के बारे में क्या जानते सोचते हो?
नया नया लीडर आना चाहिए क्योंकि हाँ। ठीक है अच्छा है। हाँ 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 बिल्कुल।
अच्छा उनको सपोर्ट करोगे? बिल्कुल। तो आपने कह दिया कि आप उनको सपोर्ट करने वाले हो इससे पहले वो बोल रहे थे अभी डिसाइड नहीं किया है। तो बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए और भाई साहब आपका नाम क्या है?
कैलाश स्वाई कैलाश स्वाई हाँ।
कैलाश स्वाई। ओके कहाँ कहाँ के रहने वाले हो?
उड़ीसा का है।
अच्छा उड़ीसा के हो। और यहाँ पे क्या करते हो?
ये काम करता हूँ मिस्त्री का काम राजमिस्त्री।
अच्छा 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 अच्छा। और माइक थोड़ा क्लोज कर लीजिएगा। माइक को ऊपर कर लीजिएगा।
अच्छा
अच्छा वोट किसको देना चाहिए? यहाँ पे आपको पता ना जम्मू कश्मीर में असेंबली की इलेक्शन चल रही है किसको देना चाहिए वोट?
फुल्ल को।
फूल को।